इन तस्बीरों को हम साफ साफ नहीं दिखा सकते क्योंकि इने देखकर कोई भी बिचलित हो सकता है मामला सीतापुर के संदना थाना अंतरगत रामगर चीनी मिल के पास पाहला चौराहे का है पाहला चौराहे के पास गन्य से भरी ट्रेक्टर टाली की चपेट में आने से साइकल सवार दस वर्षी बालक की दर्दनाक मोत हो गई इस तरह की घटनाय दुर्भाग वर्स भीडबाड़ वाली सडकों पर कभी भी घट सकती है लेकिन रामगर चीनी मिल के 2022 के पिराई सतर चालू होते ही संदना पुलिस की कारिशायली भी बिवादों में रही है जहां आए दिन छेतर में दुपहिया वाहनों की चेकिंग चलती रहती है वहीं भारी वाहन जो की वोरलोड तरीके से चलते हैं साथ ही उनकी फिटनेस और नंबर प्लेटे भी गायव रहती है आज इस दरदनाक हादिसे के बाद भी संदना पुलिस की सम्वेदन सेल भासा सामने आई जिसमें संदना एसो ओपी तीवारी मौके पर परिजनों को हाल ही में शड़क दरगटनाओ में पुलिस अधिकारियों की मौत का उदारहन देते रहें साथ ही पुलिस के उच अधिकारियों को मौके पर ना आने की बात कही गवर से देखे इस वारल वीडियो को हो इंड को और हम लोग जाम लगा रहे हुआँ की childhood something यह सबुपुद के लिए इसकर पोटों कीछा है ना सबूट के लिए दिए के सबुट को समार्टम होाई कि अध्रक्ष को अध्रकाइब करन से मिलेजिया कफ्टान आए यह यहां तो होगा कफ्टान नहीं आएका यहां थी कर दो